मेंडर रासिवलों हमारे वेदों में, हमारे सास्त्रों में, हमारे पुराणों में स्पष्ट रुप से लिखा गया है जब मनुष्य की गर की स्थिती, आर्थिक स्थिती, संतुस जनुख हो या उनके देनिक जीवन निर्वाह के समुचित व्यवस्ता हो या भी रापवह कर सके कि उसका पूरा जीवन ही व्यवस्तित हो तो उनके लिए सुप उभोग करना आसान हो जाता है इसवर का स्मर्ण करना उनके लिए संभव हो जाता है लेकिन जो लोग दन के लिए प्रेम के लिए जूज रहे होते हैं और आर्थिक स्थिती को लेकर चिंतिद होते हैं उनके लिए जिवन को समधना और जानना बहर जरूरी होता है और इसे लिए ही आज में आपको जानकारी देने वाला हूँ कि जुलाई का महना आपके लिए केसा रहने वाला हैं आप जिस सुख की सोभाग्य की जिस सुविधा की जिस सक्तियों के लिए असंख्य सपने देख रहे हैं क्या वहाँ वाकई में जुलाई महने में पूरे हो मित्रो आदी अनादी काल से ही यह श्पष्ट हो गया है कि आत्मा परमात्मा के ही समान महान है और उसमें भी हमारे परंपिता यानि कि हमारे इस्वर की शंपून सक्थिया और संभावनाए चिपी हुई है लागों कुबेट के खजा ने रिद्धी सिदिया यहां तक की अगनित भंडार मनुस्य के रोम रोम में चुपे पड़े हुए है क्योंकि मनिस्य यही वह पारस पत्थर है चो सब कुछ हासिल कर सकता है क्योंकि मनुस्य ही स्वयम कल्प व्रुख से है जिनके मन में जोजनाय बनती है और फिर साकार होकर साकसात स्वरुप ले लेती है और व्यक्ति रंग से राजा बन जाता है लेकिन इनके पीछे भी एक बड़ी बिग्यानी सकती छिपी हुई है वह है ग्रहों के प्रभाव की और उसी के प्रभाव से जुलाई मन्द आपके लिए कैसा रहने वाला है इनके बारे में शंपूर्ण जानकरी इसी वीडियो में मैं देने वाला हूँ तो आखिर तक इसी वीडियो को जुरिर सुनियेगा और समझेगा मित्रो मेने 7 अप्रेल 2024 के कुम्बरासिक के वीडियो में ही 22 सिवारी करते हुए कहा था भारत दुनिया की सबसे बड़ी अर्थी विवस्ता बनी के ओर आगे बढ़ेगा भारत को सक्ति साली देश की पहचान मिलेगी फिर से भारत नरेंद्र मोदी के नेतरुत्व में आत्मा नेरबरता की ख्षीतिच को छूती हुए टेकनोलोजी और विकास को आगे बढ़ाएंगे और आज मिरी या बविश्यवानी सत्त प्रतिसा सही साबित हो रही है आप चाहे तो उपर क्लिक करके पूरी वीडियो देख भी सकते हैं तो चलिए जानते हैं मेरासिवल जुलाइ दोजार चोवईस मेरासिवल दोजार चोवईस के अनुसार जुलाई का महना कारियों में सभलता और जुबन में खुशी दे कर जाएगा क्योंकि 31-31 जुलाई के बीज में आपके कुछ आधे अधुरे कारिय, जिमन की कुछ इचाय और सपने पुर्ण होने की योग निर्मित हो चुके है जुलाई मेहने में आप जो भी काम करेंगे इसमें आपको शफलता प्राप्त होगी प्रोपटी खरिदने बेचने की योग निर्मित हो गए पुराने किये गए निवेश से अत्याधिक लाब प्राप्त होगा आर्थिक तंगी का सामना नहीं करना पड़ेगा अगर आपका कही पर धन फ्रसा हुआ है या फिर कही पर किये गए निवेश से आप बाहर निकलना चाहते है तो भाग्या आपके लिए बड़ा उशर लेकर आ रहा है पहला उशर आर्थिक चुनोतियों से बाहर निकालने के लिए कर्ज को समाप्त करने के लिए धन को लेकर मिलने जा रहा है इसे में जुलाई में आपको बड़ी मानसिक सान्ती प्राप्त होगी आप रात को चेन से सोब सकेंगे और पारिवारी इच्छाओ को पूर्ण करने के लिए भी आगे बढ़ सकेंगे मित्रो जुलाई मेहने में सब्तमेश सनी के प्रभाव से आपके प्राकरम में ब्रुद्धी होगी तथा नोक्री या रादनीती में आपको किसी महत्व पूर्पत की प्राप्त होगी जिसे आपको सेवाओ का सुक भी प्राप्त होगा इसके साथ ही साथ लाव की संभावनाएं बनेगी। इसे में आप एक प्रभावसाली व्यक्ति की रुप में प्रसित दिप्राप्त कर सकेंगे। जो इंफ्राट्रेक्चर से सम्मधित कारिय कर रहे हैं उनको जुलाई मेहने में अब विराट धन प्राप्ति का लाव मिलने वाला है। मित्रुक 11 जुलाई तक मंगल के ही घर में मंगल आपका अमंगल होने से बचा सकते हैं। जो लोग विदेश में जाकर शिक्षा प्राप्ति के बार कारिय प्राप्ति के प्रयास कर रहे हैं। उन्हें जुलाई में सभलता मिलेगी। आपको मल्टिनेशनल कंपनियों में जो वो प्राप्त होगी आप इच्छीद स्तानातर्ण कर सकेंगे। सनी के संयुक्त द्रश्टि के प्रभाव से प्रत्योगी परिक्षा में भी सभलता प्राप्त होगी। अगर आप उच्छ सिक्षा है तो स्रेष्ट सेक्षिक संस्तान में प्रविस्की भी इच्छा रखते हैं। तो आपकी भी यह मनों कामना पुर्ण जरूर हो सकती है। मिन रासिवलों कहा जाता है कि इस प्रुत्वी पर भी व्यक्ति चाहे तो सुरक्सित जीवन बेता सकता है। लेकिन यग्दी व्यक्ति का प्रेम जीवन ही सुखी नहीं है। तो उसके पास सब कुछ होते हुई भी कुछ नहीं है। लेकिन 6 जुलाई से प्रेम के दाता सुकरा करकर रासि में पहुचेंगे। तो इसे में जो अविवाहित जातक रिलेसंसिप में हैं और विवाह करना चाहते हैं उनके लिए सकारतमंग संभावनाएं बनेगी। चंद्रा के गर्मी शुक्रा रुमाज के लिहाद से आपके लिए अच्छे योग का निर्मान करेंगे। आपको मन चाहा पार्टनर मिल सकता है। इसके साथ अविवाहित प्रेमी जातकों के संबन भी मदूर बने रहेंगे। यहां तक कि जुलाई में आपका खोया हुआ प्यार भी वापस मिल सकता है। मित्रों जब जब भी सनिदेव वक्री हुए है और कुली में लक्षमि नारण योग बनाया है। तब दब आपने आकस्मि धन प्राप्त किया है। आप किसी पार्टी में होते हैं तो संगर्ठन को मजबूत करने की दिशा में कदम रखते है अगर आप किसी बड़ी संस्ता या फिर बड़े पदों पर होते हैं तो अपना पद बनाये रखने में काम्याब होते है। इस सवधी में आपको सत्ता का सुक प्राप्त होता है। अगर कुली में आपका राजयोग भंग नहीं होता तो आपको पैतरुक संपति से धन या फ में खजाना भी प्राप्त होता है। दूसरा अउसर रियले स्टेट से जुड़े आयद निर्यात के छेत्र से जुड़े लोगों को प्राप्त होगा। तुर्तिय भाव मिस्तित ब्रहस्पती जुलाई मेहने में शुफल प्रदान करेंगे। सरकारी तंत्र से आपको लाब से किसी सहायता पेकेज या पिर अन्य तरीके से भी लाब मिल सकता है। और किस्मत महरबान होने से आप अन्य जगह से भी पेसे प्राप्त कर सकेगे। हुआ है। जो असे से संब्मृत करते हैं कίν दोक्टर है, जो अउश튼ती से संब्मृत करते हैं। जो रंग-्रोगान इवนะคะ से अँसे संब्मानित कारिय जुड़े हुए हैं। वह अपनी कोई बड़ी इच्छा या फिर बड़ी आकांगशा पूर्ण करने की ओर आगे बढ़ेगे और इसे में अगर आप किसी विदेशी सर जमीर पर अभी भी संगर्ज कर रहे हैं या फिर जीवन चला रहे हैं कहने के तो आप बाहर है लेकिन धन और सुक इतना मिल रहा है जितना आप भारत में पा रहे थे आप भी जीव जीने और बिताने के लिए आवस्यक्ता होती है ग्रहों की सुप्रभाव की इसलिए किसी बड़े निने से पहले या फिर जीवन के अगले पढ़ाव तक पहुचने के लिए आपको अपनी कुनली की ग्रहों का अध्यन करना पड़ेगा और उनकी अनुसार जीवन में आगे बढ़ना रहेगा तभी जाकर आप सबी प्रकार के लाब और प्राप्त कर सकते हैं इसलिए आप भी कुनली का विश्लेशन अविश्यक करवाए आप देख रहे थे मीनर आसिफल जुलाई दोजार चोविस जैगरुदात जैगिनारियो